इस वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर, बैल आइकन ज़रूर पेस करें, हमारी नियू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मैसेज्छ यवह अनूप सिंग जी का चुग है, ओक ग्रोव स्कूल एंड सैनिक स्कूल कौन सा बेटर होगा फ्यूचर के लिए देखिये, ओक ग्रोव स्कूल के अगर माँ बात करो तो ओक ग्रोव स्कूल का है थोड़ासा stylish school है, hi-fi school है boarding school है, 1,80,000 पर fees है, businessmen के बच्चे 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 और CBSC board की पढ़ाई के उपर ज़्यादा focus किया जाता है और CBSC के पढ़ाई के साथ-साथ बच्चों को future के लिए तयार गिया जाता है तो एक smart school आप कह सकते है Oak Grove School, fees भी काफी जादा है 1,80,000 पर और ये Central Government का school है, Indian Railway के द्वारा इसको चलाया जाता है, railway employees को काफी benefit होता है लेकिन अगर हम लोग बात करें, सैनिक स्कूल की सैनिक स्कूल की fees तो बहुत कम है 1,20,000 पर, 1,30,000 पर इसकी fees होती है इसके अलावाँ सैनिक स्कूल का टार्गेट क्या आता है बच्चे को सैनिक बनाना, ओफिसर बनाना तो अगर आप बच्चे को आर्मी में डालना चाहते हैं, तब तो सैनिक स्कूल बहुत अच्छा है क्योंकि वहाँ पर discipline, सैनिक स्कूल का कल्चर, सैनिक स्कूल का जो तौर तरीका है सुवेरे पांच बज़े उठाना मॉर्निंग ड्रिल करवाना हर चीज जो है बहुत ही आर्मी के रूल रेकुलिक्शन, बस आप यह समझे कि आपका बच्चा आगे चलके फौजी बनेगा तो शरीर से भी फौजी बनेगा, दिमाग से भी फौजी बनेगा परस्नालिटी से भी फौजी बनेगा तो अगर आप फौजी बनाना चाहते हैं तो मिलिटरी स्कूल, सैनिक स्कूल आपके लिए है लेकिन अगर आप अपने बच्चे को तयार करना चाहते हैं चाहते हैं कि नहीं नहीं, मेरा बच्चा फॉज में नहीं जाएगा, मेरे को अपने बच्चे को तयार करना है, फ्यूचर के लिए, पॉंपेडिशन के लिए है, तो ओग ग्रोब स्कूल बहुत अच्छा है, ये चीज आपको समझना है, बेसिक सा डिफरेंस है, झाल के लिए लिन के लिए का थग।